अलो स्टूडेंट्स वेल्कम टू दा अफिसेल यूट्यूब चैनल आप ओरिजिन कोचिंग देखें आज का जो वीडियो में लेके आया हूं वो 11 ख्लास फिजिक्स के हिंदी मीडियमी स्टूडेंट्स के लिए है एक्च्वली हमारे चैनल में आप लोगों ने देखा भी होगा यदि तो इंग्लिस मीडियम के कंटेंस हैं 11 ख्लास के इंग्लिस मीडियम के फिजिस के बहुत सारे कंटेंस हमने डाला हुआ है 12th Class Physics का Hindi Medium और English Medium दोनों के contents डला हुआ है Hindi Medium Students के Special Demand पर हमने Hindi Medium के वीडियो बनाए और 11th Class को भी ध्यान में रखके मैं आज से 11th Class Hindi Medium Students के लिए भी वीडियो आपको प्रोवाइट करा रहा हूँ तो आज मेरा पहला Class है 11th Class Physics Hindi Medium के लिए इससे पहले कि मैं आपको Physics प्रहाना स्टार्ट करूँ कुछ important बात Physics से related आपसे करना चाहूँगा आप इन बातों को बहुत ध्यान से सुनिए देखिए जब आप 10th Class पास करके आते हैं आपना 10th Class हम अपना अलग-अलग stream decide करते हैं कोई Arts, Humanities पस जाता है, कोई Commerce लेता है, कोई Science लेता है तो जो Students Science लेते हैं with Mathematics Mathematics or Bio या तो आप Biology लेते हैं या तो Mathematics लेते हैं तो आपको Physics का सब्जेक्ट पढ़ना पढ़ता है 10th Class तक आप जो Science पढ़े हुए होते हैं उस Science में आप Physics का portion पढ़े होते हैं तेकिन एक General Science की तरह 11th Class से आपको Physics एक इस पैसा सब्जेक्ट हो जाता है तो मैंने अपने previous experience में अपने Class में देखा है कि 11th Class में जब इस Students आते हैं तो Starting में उनको Physics में बहुत प्राबलम महसुस होता है और उस प्राबलम के क्या वज़ा है और उन प्राबलम को कैसे दूर करना चाहिए यह मैं आपको सबसे पहले थोड़ी देर आपसे डिसकस करूँ फिर आपको पढ़ाना स्टार्ट करूँगा तो Physics समझने के लिए सबसे Important बास होती है वो है आपका Math आपका जो Math है गरीत का जो portion है आपका वो इस ट्रांग होना चाहिए क्योंकि जब तक आपका Mathematics अच्छा नहीं है आप Physics धंक से नहीं समा सकते हैं खासकर जो इस Student बायो वाले होते हैं उनको Physics में कुछ ऐसे Mathematics की आउसकता होती है जिसको उन लोग 10th क्लास तक नहीं पढ़े होते हैं जैसे Calculus, Kalan, Vector Algebra, Beez-Gadit ये सब कुछ ऐसे Mathematics हैं दुपत्प्रमे, Binomial Theorem जिसके बीना आप Physics को समझ नहीं सकते लेकिन आप 10 तक उसको पढ़े भी नहीं होते तो हैं एक बहुत important बात होती है कि हमको 11th क्लास Physics स्टार्ट करने से पहले ये जो गडिती और धर्णा है इसको हमको समझना चाहिए तो इसके लिए आपको मेरे चेनल में Basic Mathematical Concept Physics Mathematics or Physics करके मैंने 5 वीडियो डाला हुआ है देखिए वो आप देखेंगे तो आप Hindi Medium इस्ट्रेंट से पहले भार आपको वीडियो को देखेंगे करें लाएगा कि सर्थ English Medium में पढ़ा रहा है लेकिन Mathematics में Language का कोई मतलब नहीं है वहाँ पर आपको Math को समझना है Physics समझने के लिए हमको English Medium के लिए अलग वीडियो बनाने पढ़ते हैं और Hindi Medium के लिए अलग वीडियो बनाने पढ़ते हैं लेकिन Mathematics को Combine पढ़ा जा सकता है क्योंकि उसमे Language बहुत ज़्यादा Important नहीं होता और जहां ज़रुरत हैं वहाँ पर मैं दोनों Language में उसको बता देता हूँ तो आप सभी स्टुडेंट से मेरा पहला request यह है मेरा पहला suggestion है आपको कि सबसे पहले आप इस वीडियो को देखने के पहले या इस वीडियो को देखने के बाद immediate बारी-बारी से वह फाइब वीडियो मैंने जो डाला हुआ है आप प्लेइलिस्ट में जाईए आप हमारे चैनल के प्लेइलिस्ट में जाईए और प्लेइलिस्ट में जाने के बाद मैंने अलग से उसके लिए प्लेइलिस्ट बनाया हुआ है जिसमें लिखा हुआ है Mathematical Tools या Mathematical Concept Parphysics Heading देख के परसान मत होना English का Contents है Qumis का Contents है आपको भी वो समझ में आएगा और एक मेरे आपसे request है कि वो वीडियो देखने के बाद यदि आपको किसी प्रकार की परिसानी आती है या आपको कहीं पर कुछ ऐसा लगता है कि हमको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरे comments box में जरूर comments करिए मैं आपके comments ध्यान से पढ़ूँगा आपको reply करूँगा और मैं बताने की कुछिस करूँगा आपको कि आप कोहां से कैसे पढ़ेंगे तो कोई भी problem आता है तो आप में उसे जरूर से कीजिए clear तो physics समझने से पहले आपको ये 5 video जो math per waste है वो आपको देखना है अब हम start करते हैं ये देखने इसको ऐसा नहीं कि आपको अचाना कर लेना है ये 5 video one by one देखते रहे हैं देखें कि important बास है अचानत आज से ही हमको ये पूरे mathematics के जुरत पड़ेगा ऐसा नहीं है ये mathematics के जो हमारा वीडियो है फार 11th class फार 12th class 11th का physics, 12th का physics प्लास यदि आप NEET student यदि आप mathematics के student है तो IID के लिए या NEET के लिए जिसके लिए आप करेंगे सबके लिए compass है सबके लिए मतलब भी बेहस है ये physics का बेहस है तो इसको आप क्या है आराम से देखते रहिए और बार-बार उसको revision करते रहिए ऐसा नहीं कि आपको अचानक वो आपसे prepare नहीं हो पाएगा आप उसको धिरे-धिरे करते रहिए और साथ में physics पढ़ते रहिए तो हम स्टार्ट करते हैं अपना physics देखें आपका 11th class के physics का जो पहला chapter है वो है physical world भौतिक जगत जिसको अलग से वीडियो बनाने का मेरे को जोरत नहीं है मैं आपको बस ऐसी दो मिनिट में बता देता हूँ भौतिक जगत जो पहला chapter होता है उसके लिए को ये लग से वीडियो के आउसकाता नहीं है वहाँ पर सिर्फ ये बताया गया है कि what is physics physics क्या है physics subject में हम क्या पढ़ते है that is only introduction after physics वो के वाल physics का एक introduction है कि physics क्या है physics विज्ञान की वह साखा है जिसमें हम प्राक्रितिक घटनाओं और उनके कारणों का अध्यान करते है फिर physics के branches कोन कोन से है physics दो पार्ट में बटा हुआ है एक खलाता है moon classical physics चीर सब मत बहुती की दूसरा खलाता है modern physics तो यह सब आप अपने test book से reading करें आपको सब समझ जा जाएगा main topic जो आपका physics के लिए start होता है वो है हमारा जो heading हम डाल के रखें हुए है मापन मापन means measurement तो मापन से मैं आपको पढ़ाने स्टार्ट करता हूँ तो देखे मापन actual में है क्या मापन का मतलब क्या है ये बात आपको इस पस्टू से पता होगा कि इस पूरे संसार में पूरे ब्रह्मान में जितने भी भावतिक चीजे हैं उनको जब तक हम measurement नहीं कर सकते माप नहीं सकते तब तक हम उसका study नहीं कर सकते जैसे suppose मेरे को कहीं बाजार में जाके आलू खरिदना है तो उसको दुकानदार को मुझे को quantity बताना पड़ेगा कि मुझे 5 kg चाहिए कि 10 kg चाहिए मुझे और कोई चीज खरिदना है suppose मुझे कपड़े खरिदने है तो length चाहिए, meter चाहिए कहीं जमीन खरिदना है मतलब यह आपको कोई भी चीज आपने व्योहार में यूज करना है तो आपको मापन की अवस्केता पड़ती है तो physics के according physics का कहना है कि physics केवल उन्ही भौतिक रासियों का अध्यान करता है जिनको मापा जा सके जिनका measurement possible है जिनका measurement possible नहीं है जिनको हम माप नहीं सकते उसको हम physics में पढ़ भी नहीं सकते जैसे suppose मैं बोलूं कि मुझे भूख लग रही है तो उसको physics में नहीं पढ़ा जा सकता है क्यों? क्योंकि हम भूख को measurement नहीं कर सकते हैं मैं बोलूं मुझे नीद आ रही है तो physics का matter वो नहीं हो सकता क्यों? क्योंकि नीद को हम measurement नहीं कर सकते लेकिन मैं बोलूं ये पराश चाख है तो ये physics का matter हो सकता है क्यों? इसका हम दरब दिमान, इसकी लंबाई इसकी मोटाई, इसका घनत तो हर चीज माप सकते हैं तो ये बाद आपको समझ में आ गया होगा कि भौतिक, भौतिकी केवल उन चीजों का ध्यान करता है जो जिनका मापन संभव हो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि मापन की आवस्यकता हमको मापन की आवस्यकता क्यों होती है? मापन की आवस्यकता? Need for measurement मापन का जवरत क्यों पड़ा होगा? एक समान यसी बात है जब science ने development नहीं किया था हम आदी माना यूग में जी रहे थे तो हमको ज़्यादा मापन की आवस्यकता नहीं थी क्यों? क्योंकि हमाय requirement basic requirement बहुत कम थे और हमको कोई चीजों की जवरत नहीं थी करना है कि इतना जमीन मेरा है तो मैं रहीं बताना पड़े का भाई कितनी लंबाई की जवरत पड़ा foods हमारे खाने पीने के चीजों को हम measurement करने लगे समय को measurement करने लगे दीन होता था रात होता था फिर हम अपने काम समय वक्त के हिसाब से किया करते थे इस पकार से धीरे-धीरे हमको मापन की आवसकता हुई सबसे ज़्यादा मापन की आवसकता वस्तू विनिमय के लिए हुआ वस्तू विनिमय के लिए मतलब पहले जब रूपिय पैसे नहीं थे तो उस टाइम में जब हमको वस्तू विर्माय करना होता था तो वस्तू से वस्तू हम विर्माय करते हैं जैसे मैंने किसी को कुछ पदार्थ दिया सपोस किसी को मैंने राइस दिया, चामल दिया तो उसके बदले में वो मेरे को गेहू दिया ऐसा material exchange होता था with material, material to material तो measurement का जवरत पढ़ता था कि मैं कितनी मातरा में मैंने उसको दिया और कितनी मातरा में वो मेरे को return किया ये बहुत दिनों तक चला लेकिन science ने जैसे जैस डवलक किया तो systematic measurement सुरू हुआ और सबसे पहले सबसे पहले तीन भावतिक रासियों को मापने किया आउसकता होती पढ़ी और उसमें से पहला है लंबाई लंबाई दूसरा द्रब्यमान और तीसरा समय लंबाई को, द्रब्यमान को और समय को मापने का ये हमको सबसे पहले ज़ुरत पढ़ा क्योंकि यह हमारे life के basic needs है basic needs मतलब मुलभूत आवस्च कता है हम अपनी जिन्दगी को चलाने के लिए इन तीनों चीजों के मापन का हमको बहुत जादा आवस्च कता पड़ता है और इन तीनों चीजों को मापने के लिए जो प्रणाली डवलप की गई जो system डवलप किया गया वो तीन system डवलप किया गया पहला था C, G, S दूसरा था F, P, S और तीसरा था M, K, S और चौंसा development हुआ SI unit इस परकार से इनको मापने के तीन प्रणाली डवलप हुई जिसमें यह C फार cm है मतब इसमें जो पहला आपको दिखाये गया है लंबाई मापने का है दूसरा क्या है दृब यमान मापने का है और तीसरा क्या है समय मापने का है तो CGS का मतब बता है cm, g, second प्रणाली मतब लंबाई को मापा गया cm से दृब यमान को मापा गया g, gram से सेकंड से ही मापा गया, तीसरा प्रणाली जो डबलब हुआ, वो एक्चल में CGS का ही विश्त्रित रूप था ये, हम लंबाई को सेंटिमीटर के बजाए, मीटर में मापने लगे, हम दरब दिमांग उनको ग्राम के बजाए, किलो ग्राम में मापने लगे, केफार, केजी, और समय को तो, सेकंड से ही मापा गया, और ASI सिस्टम क्या है, ये फ्रांस के सेवरा, देखे, ये जो तीन प्रणाली हमारे पास थे, उसमें कुछ-कुछ प्राबलम आने लगा, कैसे, कोई कंट्री इसको फालो करता था, कोई कंट्री इसको फालो करता था, तो एक्सपोर्ट, एम्पोर्ट में प्राबलम होता था, सपोस हमने किसी कंट्री को कोई चीज एक्सपोर्ट किया, और उसको हमने मेजर्मेंट करके फूट में दे दिया, और वहाँ पर फूट का सिस्टम नहीं चलता, वहाँ पर मीटर चलता है तो उनको प्राब्लम हुआ एक च्वार में ये ब्रिटिस प्रडाली कहलाता है कि ब्रिटिस लोग जहाँ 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 पर अंग्रेजों का सासन था उन लोगों ने ये ब्रिटिस प्रडाली को फालो किया इस तरह से international material exchange में कुछ प्राबलम आया तो पूरी दुनिया के वज्यानिकों ने एक मीटिंग किया फ्रांस, पेरिश की राजभानी, फ्रांस के पास एक जगा है जिसका नाम है सेवरस, ये famous ये जगा है, नाम पाप याद रखिए सेवरस, फ्रांस के पास एक जगा है, इस स अंतरास्टी एक international meeting आर्गनाईज किया गया, जिसमें पूरे दुनिया के scientists लोग collect हुए, और उन्होंने एक समझावता किया, कि अब हम पूरी दुनिया के लोग एक standard system को मानेगे, इस से बते हैं, international standard system, अंतरास्टी मानक प्रणाली, और आज के date में जो हम प्रणाली फ्राल करते हैं, वो SI unit ही होता है, clear, तो इस SI unit में पूरा MKS को adapt किया गया, और यहाँ पर जो महत्पूर्ण बात थी, वो ये थी, कि हमारे पास जो principal, मतलब इसका fundamental units है, मूल भूत, मातरक, या मूल मातरक, अब खाली मूल मातरक भी कह सकते हैं, मूल मातरक, तो जो मूल मातरक है, वो तीन तो हमारे पास थे ही, लंबाय, द्रवज़िमान और समय, ये हमारे पास तीन मातरक थे, और चार और नए भूतिक रास्थियों के बारे में पता चला, जिस जो मूल मातरक कहेगए, जिसमें चोथा हम कह सकते हैं, विद्युधारा, एलेक्रिक करेंट पांचवा प्रकास की तीब्रता प्रकास की तीब्रता छट्वा पदार्थ की मात्रा और सात्वा ताव ये इसको अकराम आगे पीछ अगर सकते हैं तो ये चार और अपने को भोतिक रास्यों का मूल मात्रा के रूप में पता चला जिसमें विद्युधारा के मात्रक को हमने केपिटल ए, एफार एंपियर, एंपियर से रिप्रेजेंट किया एंपियर साइंटिस्ट का नाम है और एंपियर से पतासित करते हैं प्रकास की तिम्रता को केंडला, सीडी केंडला जिसको सीडी से पदसित किया गया पदार्ज की मातरा को मॉल इसको हिंदी में मॉल ही रहेंगे और ताप को हमने केल्विन किस से पदसित किया और ये तहलाए मूल मातरक, मतलब मूल मातरक टोटल कितने होगा, साथ, लंबाई, दरबिमान, समय, विद्युधारा, प्रकास किती ब्रता, पदार्थी मात्रा और ताप, ये मूल मात्रक कहलते हैं, और इनको मूल मात्रक इसलिए कहा जाता है, क्योंकि ये किसी अन्य पर निर्भर नहीं होते, तो मूल मात्रक का कांसेट कि ऐसी भोती क्रासियां या ऐसे मात्रक जो किसी अन्य पर निर्भर नहीं करते, अन्य पर आस्रित नहीं होते, उनको क्या कहा जाता है, मूल मात्रक कहा जाता है, इसके बाद पूरक मात्रक, दो पूरक मात्रक बनाए गए, सप्लिमेंटर यूनिट इसका मतलब होता है, ये इंडिपेंडेंट होते हैं ये भी इंडिपेंडेंडेंट होते हैं लेकिन इसके मातरक नहीं होते हैं जिसमें इसको विमी सुत्र नहीं होता है जिसमें पहला है कोड कोड बराबर चापबटे त्रिज्या और दूसरा है घन कोड मैं आगे चल के आपको घन कोड को और डिटे इस्टे रेडियन इस तरह से रेडियन और इस्टे रेडियन कोड़ और घन कोड़ ये दो पूरक मातरख होते हैं इस प्रकार से मैंने यहाँ पर आपको बताया कि ये साथ मूल मातरख जिसके मातरख ये हैं और दो पूरक मातरख इसके बाद और जितने भी मातरख होते हैं फ बाद तो भी मैंने आपको बताया मूल मात्रक और पूरक मात्रक इसको बते हैं फंडमेंटर यूनिट आप इंगलिस नाम को भी आप थोड़ा ध्यान दीजिए ताकि आपको आगे और इसको बते हैं सप्लिमेंट यूनिट यह है मूल मात्रक और पूरक मात्रक अब हम देखते हैं ब्यूत्वपन मात्रक तो देखिए ये 7 मातरक, मुल मातरक और 2 पूरत मातरक को छोड़के और जितने भी मातरक होते हैं उनको कहा जाता है वित्पन मातरक वित्पन मातरक derived unit नाम से इसपस्ट है वित्पन का मतलब जो क्या हो दूसरों से दूसरे से उत्पन हो मतलब इसका सिधा definition क्या हो जाएगा ऐसा मात्रक जो मूल मात्रक की सहायता से उत्पन होते हैं या मूल मात्रक पर आशरित होते हैं उन पर निर्भर करते हैं ऐसे मात्रक को हम क्या कहते हैं व्यूत्पन मात्रक कहते हैं जैसे वेग मालव हमको वेक का मात्रक निकालना है तो वेक बराबर होता है विस्थापन यह आपने पढ़ा है विस्थापन बटे समय यह क्या कहलाता है मूर वितर मात्रक कैसे होगा विस्थापन मतलब क्या हो गया विस्थापन मतलब लंबाई हो गया तो लंबाई का मातरा क्या हो जाएगा मीटर और समय का मातरा क्या हो जाएगा सेकंड हो जाएगा इसलिए हम इसका मातरा क्या कहते है मीटर पर सेकंड या आजकाल माडर रफिजिस के हिसाब से पर सेकंड लिखने के बजाए इसको लिखा जाता है मीटर इन्टू सेकंड का घात रेड़े इस तरह से इसको लिखा जाता है माडर रफी जिसमें वे भी सही है तो ये देखिए ये जो मात्रक वेक का मात्रक हम किसकी सहायतास निकाल लिए दो मूल मात्रक के लंबाई भी विस्थावर मतलब लंबाई लंबाई भी मूल मात्रक है और समय भी मूल मात्रक है तो दो मूल मात्रकों की सहायतास है जो तीसरी भौती करासी का जो मात्रक निकल लिया इसलिए हम उसको क्या कहते है विद्पन मात्रक कहते हैं इस पकार से अब आप विद्पन मात्रक को count नहीं कर सकते हैं क्यों कितने होते हैं मतलब सीधी सी बात है single line में आपको कहूं मैं तो मूल मात्रकों को छोड़के जितने भी मात्रक होते हैं वो सब के सब क्या होते हैं ब्युत्वपन मात्रक होते हैं क्यों क्यों कि वह मूल मात्रक की सहता से उत्पन होते हैं इस प्रकार मैंने आपको इंट्रोटक्शन दिया मात्रक के बारे में तेक बार में रिवाइस कराता हूँ आपको मात्रक हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं मूल मात्रक सास होते हैं ऐसे मात्रक जो किसी और पर निर्भर नहीं करते वो मूल मात्रक कह कि इन मात्रकों की सहायता से यदि आपको इनको परिभासित करना है इन मात्रक को परिभासित करना है ताब इसका definition आप लर्र कर लेंगे और उसको ध्यान में रखेंगे कि एक मीटर क्या है एक किलोग्राम क्या है तो फ्रांस का सेवरस नामक जगा में जो आज भी एक म्यूजियम बना हुआ है वहाँ पर यह सब रखा हुआ है उसी से हम measurement करते हैं यहाँ पर मैं आपको एक सला दूँगा कि measurement वाला जो chapter है उसमें आप कोई भी book कंसल करते हैं किसी भी writer का book कंसल करते हैं तो उस book में conversion table दिया होगा English time क्या है, Hermi क्या है और micro क्या है यह सब आपको दिया हुआ है उस conversion table को आप एक लर्न कर लेंगे तो आपको numericals बनाने वगरे में सहुलियस होगा, अभी आप बहुत relax बहुत आराम से 11th class के phyges को start करिए एक दो chapter के बाद आपको habit होगा थोड़ा, क्योंकि मेरा बहुत lang experience है, मैंने देखा, student 10th class के बाद 11th में आते हैं, तो शुरू-शुरू-फिजी से थोड़ा घब राते हैं, ऐसा नहीं है मैं continuous video upload करूँगा इसके लिए आप one by one एक मेरे playlist में 11th class Hindi medium phyges का contents होगा, उसमें one by one आप उसको देखते जाए, आपको अच्छे से समझने आएगा, clear? अब हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं, जो इस chapter का सबसे महत पूर्ण चीज है, वो है वीमी सुत्र, वीमी सुत्र, dimension formula यह इस chapter का सबसे important चीज है, dimension formula या वीमी सुत्र, तो वीमी सुत्र होता क्या है? dimension formula होता क्या है हम ये जो साथ भहुतिक रासी पढ़े मूल मात्रब इन भहुतिक रासीयों को एक विशेश प्रकार के संकेतों से प्रदर्शित करना ही क्या कहलाता है dimension formula कहलाता है इसको हम generally M कप पावर A M फार मास L, L कप पावर B L फार ले हम इसको प्रदर्शित करते हैं बाकी साथ को भी प्रदर्शित करते हैं तिया चार को लेकिन सबसे पहले हम MLT के फार में देखते हैं अब यहाँ पर मैं आपको कुछ भहुतिक रासीयों के वीमी सुत्र निकाल के आपको बताता हूँ जैसे मानलो हमको वेक का वीमी सुत्र निकालना है अभी जैसे मैंने बताया है तो वेक वेलस्टिटी बराबर क्या होता है विस्थापन अभी मैंने बताया आपको विस्थापन बड़े समय अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि M फार मास मतब लंबाई की जो विमा होगी वो क्या होगी M होगी ए स्वारी दरब बेमान की विमा M फार मास तो दरब बेमान की विमा M L फार लेंद तो लंबाई की विमा को हम किसे पदस्थित करेंगे L से और T फार टाइम तो समय की वीमा को किसे पनाशित करेंगे T से तो यहाँ पर आप देखिए यदि हमको वेग का वीमा निकालना है यह वेग एक बिद्पन भोती क्रासी है इसके यदि हम वीमा निकालना चाहें तो अंस में है विस्थापन विस्थापन जो की लंबाई है तो उसको हम क्या लिख देंगे L लिख देंगे और अब पान यह समय तो समय को क्या लिखेंगे T लिखेंगे इस परकार से आगे इसको हम वेग कर दें तो यह हो गया L यहाँ पर T का घात 1 है अब उपर में जाके अंस में जाके उसका घात 3 रिख हो जाएगा तो T to the power minus 1 तो इस परकार से यह जो लिखा है L T to the power minus 1 किसकी वीमा होगी वेग की वीमा होगी इस परकार हम इसके वेग के वीमा को लिख सकते हैं इसमें M नहीं है तो M को हम न लिखे तो भी चलेगा और यदि हम लिखना चाहें तो उसके घात में क्या लिखेंगे सुन्य लिखेंगे M का घात सुन्य यह L और T to the power minus 1 इस परकार से लिख सकते हैं M लिखा भी जा सकता है न लिखे तो भी चलेगा मालो हमको त्वरण का विवा निकालना है मालो हमको त्वरण का निकालना है तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा त्वरण के फार्मूला में जाना पड़ेगा त्वरण का फार्मूला क्या होता है तो त्वरण का फार्मूला क्या होता है वेग परिवर्तन मने वेग और बटे समय यह होता है दर्ट इक्वल इसको सालो करें तो वेग का विमा हम निकाल चुके हैं देखें यहां से यह हमको याद रहना चाहिए अभी धिरे धिरे आपको जो भौतिक रासी की विमा हम निकालेंगे या इसकी तो गिंती नहीं है चीस-थीस नियर अबाउट 20-30 के आसपास आप भौतिक रासी की विमा जो आपके बुक के है लिस्ट में चार्ट में दिया हुआ है वह आपको क्या है एक बार लर्न कर लीजिए यह हो सके तो मैं अपने वीडियो में आपको प्रोवाइड कर दूंगा वैसे आपको एबले समझाने के लिए कि फिजिस आपको कैसे पढ़ना है यह बैसी चीज में आपको बता रहा हूं देखिए अब हमको निकालना है तोरण पर आपर वेक बटे समय तो वेक की विमार क्या है यह एल एल टी टूदी पावर माइनस वन और समय करके हो जाएगा टी हो जाएगा तो इस पकार तोरण की विमा हो जाएगा एल टी टूदी पावर माइनस टू यदि आपको निकालना है कोई भी मालोग बल का निकालना है मुझे तो बल अब यहाँ पर एक बाता आप देख रहे हो किसी भी भौतिक रास्तिक यदि आपको विमा निकालना है तो सबसे पहले क्य पता होना चीह है उसका फार्मूला पता होना चीह है यदि आपको उसका फार्मूला नहीं पता है तो आप उसका विमा नहीं निकाल सकते तो तो तोरण बराबर क्या हो जाएगा देखो तोरण बराबर होता है बल बराबर द्रब बिमान गोडित तोरण द्रब बिमान निकाले हैं यह, उसको हाँ पर put कर दो, L T to the power minus 2, that equal हैगा, M L T to the power minus 2, एक एक करके मैं क्रम से one by one इसलिए बता रहा हूँ, तापकि आपको समझ में आते जाए, कि वेक की सहाथा से तोरण कैसे निकला, तोरण की सहाथा से बल कैसे निकला, मालो इसके बाद हमको निकालना है कारे की विमा, तो कारे बराबर होता है, बल गुडित विस्थापन, बल गुडित विस्थापन, तो बल का मात, विमा हमने क्या निकाल लिया, यह निकाल लिया, इसके यहाँ पर भढ़ दीजिए, M L T to the power minus 2, और विस्थापन, विस्थापन मतलब लंबाई, लंबाई का कितना हो जाएगा, L, यहाँ L का घात एक, यहाँ पर L का घात है, L L गुड़ा होके L का घात दो हो जाएगा, तो M L square T to the power minus 2, इस प्रकार से आप विमी सुतर की गर्णा कर सकते हैं, तो कुल मिला के L L और T के पदों में किसी भौतिक रासी को ब्यक्त करना ही क्या कहलाता है, उसका विमा कहलाता है, अब यहाँ पर आप देखिए, यह तो विमा निकालने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी तो आपके 11 class के एक्जाम में यह आएगा, आपके वीडियो में और इसको बताऊंगा, अब यहाँ पर आप देखिए, यह है विमी सुत्र, अब विमी सुत्र के बाद क्या पहरना होता है हमको इसका अनुप्रयोग, विमी सुत्र के application, तो विमी सुत्र के application को जानने के लिए, आपको कम से कम, कम से कम सुरुआत के 22-30, 20 से लेके 30 तक के जो भौतिक रासियां हैं, उनको, उनकी विमा आपको लर्फ होना चाहिए, जैसे मैं आपको कहूँ, कि कारी के विमा क्या है, तो आपको मौखी क्या आज होना चाहिए, और ऐसा आप निकाल से रहेंगे, एक मिनट बेरी बात आप ध्यान देंगे, यदि आपको कारी के विमा का कहीं पर जवरत पड़ा, तो आप उसको निकालेंगे बल की सहाथा से, अब आपको बल को नहीं पता है, तो बल को निकालेंगे तोरण की सहाथा से, अब तोरण को नहीं पता है, तो वेग से यदि हम कारे की विमा को निकालें तब तो यही करते रहेंगे फिर हम कैसे परफार्म कर पाएंगे तो मेरा आपको सजेशन है कि स्टार्टिंग के कुछ भोटी क्रासियों को आप लर्न कर लीजिए उसको याद कर लीजिए तो जैसे मैं आपको कारे की विमा क्या है तो आपको तुरांट पता होना चाहिए कि सर कारे की विमा M, L का घादो, T का घाद रिर्ड़ो होता है तो आप जब निमिरकंस बनाएंगे तो बहुत आप साहब कर पाएंगी इस तरह से आपको इसको पहला अर्म करना है आज हिंदी मीडियम का फिजिक्स का मेरा पहला वीडियो है 11th क्लास के लिए 12th का तो मैंने बहुत सारा वीडियो बना लिया है 12th board क्लास है करके मैंने 11th क्लास में टाइम को प्रावलम था मैं चाहता हूँ कि धीरे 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 आप उसमें प्रेक्टिस में आएंगे लेकिन बहुत जल्दी जब इसका आप मेरा second part देखेंगे उससे पहले आपको मेरा एक suggestion है कि कम से कम 20 से 30 भावतिक रास्की के वीमा आप याद कर लिजे क्योंकि इसके बात के वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ वीमी सुत्र का अनुप्रयोग माने उसका फिजिसमें उप्योग क्या है जो 100% आपके exam में आता है तो इस chapter बहुत छोटा है लेकिन मैं दो वीडियो में इसकी से प्रवाइट कराऊँगा ताकि आप उसको बहुत आसानी से लर्न कर सकें तो आपको इसका लिस्ट आपको बुक में मिल जाएगा जो भी बुक आपको जो भी एनी वन कोई भी भी बुक आपके पास होगा उसमें एक ऐसा चार्ट दिया होगा इस तरह से इस चार्ट में यहाँ पर बहुत इकरासी का नाम लिखा होगा फिर वहाँ पर उसका सुत्र लिखा होगा और फिर उसका वीमा लिखा होगा तो यह आप क्या लर्न कर लिए नियर बाउट 20-30 के आसपास ताकि मेरा सेकंड वीडियो देखने से पहले आप उसके तयार रहेंगे तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा इस तरह dear students मेरा आपको suggestion है कि आप अब 11 class में decide कर लिए हैं कि आपको science लेना है तो physics आपको पढ़ना होगा और beginning से आप सुरवात से ही competitive exam को ध्यान में रखके इसका तयारी करिए मैं आपको complete cooperate करूँगा और आपको किसी भी तरह का problem हो तो आप मेरे चेनल के comments box में जरूर लिखे और आप चेनल को subscribe करिए ताकि आपको continuous मेरा वीडियो मिलता रहे ओके थैंक यू अजय कर दो दो आपको में जरूर आपको जरूर दो आपको जरूर बादाए